सो आज इस video में मैं आप सभी को अंजीर के बारे में बताने वाला हूं और मैं आप सभी को बता दूं कि सबसे ज़्यादा लोग इन्हीं दो अंजीर का ही सेवन करते हैं, रो अंजीर और ड्राई अंजीर। ये जो रो अंजीर है ये सीजनल अंजीर होता है, पूरे साल भर में सिर्फ दो से तीन महीने ही अवेलेबल रहता है। लेकिन ये जो ड्राई अंजीर है ये रो अंजीर को ही सुखा दिया जाता है तो ड्राई फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। और ये जो सूखे अंजीर है ये पूरी साल भर अवेलेबल रहते हैं। और सबसे ज़्यादा अगर मैं फ़ायदे की बात करूँ तो ये जो सूखे अंजीर है सबसे ज़्यादा फ़ायदा इसी अंजीर में प्रेजेंट है और सबसे ज़्यादा लोग इसी अंजीर का भी सेवन करते हैं। यहाँ पर अगर मैं फ़ायदे की बात करूँ तो इस अंजीर में जो फाइबर की मात्रा वो काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है, तकरीबन 9.8 ग्राम इसमें फाइबर प्रेजेंट है, जिसकी वजह से हमारे को पेट से रिलेटेड समस्या जो है वो देखने को नहीं मिलती है। पेट को हेल्दी रखने में ये अंजीर जो है काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा करता है। इस अंजीर में जो आयरन की मात्रा है वो भी काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है, जिसकी वजह से हमारे शरीर में खून की कमी नहीं होती है। मेल और फीमेल दोनों ही रिप्रोडक्टिव हेल्थ में काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। अगर आपको आलस रहता है, सुस्ती रहता है तो आपको अंजीर का सेवन जरूर करना चाहिए। और साथ ही साथ इस अंजीर में जो पोटेशियम की मात्रा है वो भी काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है, जिससे कि हमारा जो हार्ट है वो हेल्दी रहता है, हृदय से संबंधित बीमारी होने का जो खतरा है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। और साथ ही साथ इस अंजीर में जो कैल्शियम की मात्रा है वो भी काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है, जिससे कि हमारी जो हड्डियाँ हैं वो मजबूत रहती है। अगर आपको घुटनों में दर्द रहता है, जॉइंट्स में पेन रहता है तो आपको अंजीर का सेवन जरूर करना चाहिए। इसके अलावा इस अंजीर में जो प्रोटीन की मात्रा है वो भी काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है। तो ओवरऑल हमारे बॉडी को हेल्दी और फिट रखने के लिए और बॉडी बिल्डिंग में अंजीर जो हमें काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। कुछ ऐसे ही बेहतरीन फायदे इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि अंजीर का जो जिक्र है वो बाइबल में भी किया गया है, तो आप इसी चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अंजीर का सेवन करने से हमारे शरीर में बहुत ही सारे फायदे देखने को मिलते हैं। और साथ ही साथ इसी video में मैं आपको बताने वाला हूं कि आपको अंजीर का सेवन कब करना चाहिए, कितना करना चाहिए और अंजीर खाने का सही तरीका क्या है। और यहीं पर सबसे ज़्यादा लोग गलती करते हैं, तो इस video को पूरा जरूर देखिए, तभी आपको ये सारी बातें जो मैं आपको बताने वाला हूँ वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आएंगी। तो चलिए बिना देरी किए फटाफट सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ अंजीर खाने के फ़ायदों के बारे में। अंजीर का सेवन करने से ब्लड शुगर लेवल को मैनेज करने में हमें काफ़ी ज़्यादा मदद मिलती है। अंजीर में कुछ ऐसी प्रॉपर्टी प्रेजेंट है जिसकी वजह से डायबिटीज़ होने का जो खतरा है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। इसके अलावा यहाँ पर मैं आपको एक स्टडी बता रहा हूँ, 1998 की स्टडी थी, टोटल 10 लोग थे जिनको टाइप 1 डायबिटीज़ था। तो जब उन्होंने अंजीर की पत्तियों की चाय बना करके सेवन किया था टोटल एक महीने तक, तो उनको टाइप 1 डायबिटीज़ के केस में काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिला था। और यहाँ पर लेकिन आपको एक चीज़ नोटिस करने वाली बात है, अगर आपको डायबिटीज़ है तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि जो सूखे अंजीर है उसमें शुगर की जो मात्रा है वो काफ़ी ज़्यादा प्रेजेंट है, जिसकी वजह से होगा क्या कि आपको जो ब्लड शुगर लेवल है वो बढ़ सकता है। लेकिन यहाँ पर जो आपका ब्लड शुगर लेवल बढ़ेगा वो बिल्कुल ही छोटे टाइम के लिए बढ़ेगा। तो अगर आप अपने ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल कर पाते हैं तो आप डॉक्टर की निगरानी में रह करके अंजीर का सेवन जो है वो लिमिट मात्रा में कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में नहीं रहता है तो आप जो अंजीर का सेवन जो है वो ना करें। इसके अलावा अंजीर में एंटी कैंसर प्रॉपर्टी भी प्रेजेंट है, यानी कि अंजीर का सेवन करने से आप कैंसर जैसी बड़ी बीमारी से भी बच पाते हैं। और यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अभी तक कोई भी ऐसे इंसानों के ऊपर स्टडी सामने नहीं आई है जिसमें मैं कह सकूं कि अगर आप अंजीर का सेवन करते हैं तो आप कैंसर जैसी बड़ी बीमारी से बच पाएंगे। लेकिन यहाँ पर साइंटिस्ट द्वारा कुछ ऐसी टेस्ट ट्यूब स्टडी करी गई थी जिसमें ये देखा था कि जो अंजीर के पत्ते हैं उसमें एंटी कैंसर प्रॉपर्टी प्रेजेंट है, जिसकी वजह से Colon cancer, breast cancer, cervical cancer, liver cancer, इन सभी कैंसर से अंजीर जो है वो बचाता है। इसके अलावा डाइजेस्टिव हेल्थ को इंप्रूव करने के लिए अंजीर जो है काफ़ी ज़्यादा फायदा करता है। काफ़ी पुराने टाइम से पेट से रिलेटेड समस्याओं को ठीक करने के लिए अंजीर का लोग इस्तेमाल करते हुए आए हैं। और यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि पेट से रिलेटेड जो सबसे बड़ी समस्या है कि पेट सही तरीके से साफ ना होना। अगर आपको लंबे समय से ऐसी समस्या देखने को मिल रही है या फिर आपका आए दिन पेट सही तरीके से साफ नहीं हो पाता तो आप अंजीर का सेवन करके इस समस्या को पूरी तरीके से ठीक कर सकते हैं। अंजीर में जो फाइबर की मात्रा वो काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है, तकरीबन 9.8 ग्राम इसमें फाइबर प्रेजेंट है, जिसकी वजह से जो स्टूल है वो सॉफ्ट हो जाता है और आपका पेट जो है वो सही तरीके से साफ हो पाता है। और यहाँ तक कि जो आंतों में सूजन हो रखी है उस सूजन को भी धीरे धीरे ठीक करने का काम करता है। और साइंटिस्ट द्वारा तकरीबन डेढ़ सौ लोगों के ऊपर स्टडी किया गया था जिनको ये समस्या थी कि उनका पेट सही तरीके से साफ नहीं हो पा रहा था, तो जब उन्होंने अंजीर का सेवन किया था तो उनका जो पेट है वो अच्छी तरीके से साफ हो गया था। इसके अलावा ये जो है हार्ट को भी हेल्दी रखता है। इस केस में अंजीर जो आपको तीन तरीके से फ़ायदा देता है। सबसे पहला ये कि आपका जो ब्लड प्रेशर है वो कंट्रोल में रहता है। अंजीर का सेवन करने से हमारे पूरे बॉडी में जो खून का बहाव है वो काफ़ी अच्छा बना रहता है, जिसकी वजह से जो हमारा हार्ट है उस पर दबाव नहीं पड़ता है और हृदय अच्छी तरीके से काम कर पाता है। साथ ही साथ जो H D L cholesterol level है वो भी हमारे शरीर में बढ़ता है और जो बुरा कोलेस्ट्रॉल लेवल है, जो L D L cholesterol level है, वो धीरे धीरे कम होना स्टार्ट हो जाता है, जिससे कि हम हृदय से संबंधित बीमारी होने का जो खतरा है वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाता है। इसके अलावा अंजीर जो है स्किन को भी हेल्दी रखता है। यहाँ पर आपने काफ़ी सारे ऐसे ब्यूटी प्रोडक्ट देखे होंगे जिसमें अंजीर को हाईलाइट करके लिखा जाता है, क्योंकि अंजीर में कुछ ऐसी प्रॉपर्टी प्रेजेंट है जो कि स्किन से रिलेटेड प्रॉब्लम, जैसे कि अगर आपकी स्किन ड्राई रहती है, अगर आपको स्किन में खुजली काफ़ी ज़्यादा रहती है, तो इन सभी केसेस में अंजीर जो है काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। इसके अलावा अंजीर जो है बोन डेंसिटी को भी इंक्रीज करता है। जैसा मैंने आपको बताया कि अंजीर में जो कैल्शियम की मात्रा है वो काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है और कैल्शियम और पोटेशियम ये दोनों न्यूट्रिएंट मिल करके बोन डेंसिटी को इंप्रूव करने का काम करते हैं। और साथ ही साथ आपके जॉइंट्स में जो पेन होता है, घुटनों में दर्द होता है, तो उन सभी केसेस से अंजीर जो है वो आपको मदद करता है और हड्डियों से रिलेटेड बीमारी ऑस्टियोपोरोसिस जैसी बड़ी बीमारी से भी अंजीर जो है वो आपको बचाता है। इसके अलावा वेट को मैनेज करने में अंजीर जो है हमें काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। अंजीर में जो फाइबर की मात्रा वो काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है, जिससे कि हमारा जो पेट है वो भरा भरा सा महसूस होता है। आप ज़रूरत से ज़्यादा खाना जो है वो नहीं खाते हैं, तो ओवरऑल वेट को कंट्रोल करने में, मैनेज करने में अंजीर जो है काफ़ी ज़्यादा मदद करता है। तो आप किसी हेल्थ एक्सपर्ट के गाइडेंस में रह करके अगर आप अंजीर का सेवन करते हैं तो आपको हेल्दी और फिट रखने में काफ़ी ज़्यादा मदद मिलने वाली है। और इसके अलावा अंजीर जो है फर्टिलिटी को भी इंप्रूव करता है। ये जो है मेल में स्पर्म मोटिलिटी को, क्वालिटी को इंप्रूव करता है और साथ ही साथ फीमेल रिप्रोडक्टिव हेल्थ के लिए भी अंजीर जो है काफ़ी ज़्यादा फायदा करता है, क्योंकि अंजीर में आयरन, जिंक, मैग्नीशियम, इन न्यूट्रिएंट्स की जो मात्रा वो काफ़ी अच्छी प्रेजेंट है। तो उसके लिए आप सिंपली दो अंजीर को एक गिलास दूध में पूरी रात भर के लिए भिगो दीजिए और सुबह सुबह नाश्ते में आप उस दूध का भी सेवन कर लीजिए और जो अंजीर है वो भी आप खा लीजिए, जिससे कि आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं कि अंजीर का सेवन आपको कब करना चाहिए, कितना करना चाहिए और अंजीर खाने का सही तरीका क्या है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि अंजीर का सेवन आपको कब करना चाहिए। तो अंजीर का सेवन जो है आप जब सुबह सुबह नाश्ता करें उसी के साथ में अगर आप करते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलेगा।
दूसरा पॉइंट ये है कि आपको अंजीर का सेवन कितना करना चाहिए, तो आप शुरुआत में एक से ज़्यादा अंजीर का सेवन ना करें और धीरे धीरे फिर आपको अंजीर की क्वांटिटी बढ़ानी है, लेकिन फिर भी लास्ट में जाकर के आपको दो से ज़्यादा अंजीर का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर आपने ज़रूरत से ज़्यादा सेवन किया तो आपको पेट से रिलेटेड समस्या देखने को मिल सकती है। तो आप अंजीर का तो सेवन कर ही रहे हैं, इसके साथ साथ जो और भी अदर ड्राई फ्रूट्स हैं आप उनका सेवन करें, जिससे कि आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो तीसरा पॉइंट है कि अंजीर सेवन करने का आखिर तरीका क्या है, तो यहाँ पर देखिए दो तरीके हैं। सबसे पहला तरीका ये है कि आप दो अंजीर पूरी रात भर पानी में भिगो दीजिए और सुबह सुबह नाश्ते में आपने जिस पानी में अंजीर को भिगोया था वो पानी भी आपको पी जाना है और अंजीर का भी सेवन कर लेना है। दूसरा तरीका ये है कि सेम आप इसी तरीके से दो अंजीर को पूरी रात भर के लिए दूध में भिगो दीजिए और सुबह सुबह नाश्ते में आप इस तरीके से सेवन कर सकते हैं, जिससे कि आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलेगा। वैसे देखिए अंजीर का सेवन करने का काफ़ी सारे अलग अलग तरीके हैं, लेकिन जिस तरीके से मैंने आपको बताया है अगर आप उस तरीके से सेवन करते हैं तो आपको सबसे ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिलेगा। और अगर आप रेगुलर बेसिस पर सेवन कर रहे हैं तो आप एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट कर रहे हैं अंजीर खाने से पहले, कहीं आपको किसी तरीके से अंजीर नुकसान ना कर दे। अंजीर का सेवन करने से पहले आपको कुछ ज़रूरी बातों के बारे में पता होना चाहिए, कहीं आपको अंजीर किसी भी तरीके से नुकसान ना कर दे, तो उसके लिए ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखी है। यहाँ पर आपको राइट साइड में वीडियो हो रही है, आप उस वीडियो पर क्लिक करके अंजीर से रिलेटेड कुछ ज़रूरी बातों के बारे में जान सकते हैं। फिलहाल के लिए आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much watching this video. बहुत बहुत धन्यवाद।